जय हिंद। अब 12th chemistry में हम ठोस अवस्था जो पहला चैप्टर है इसमें अध्ययन कर रहे थे। सबसे पहला आपका है एकक कोष्ठिका। अब देखिए आज एकक कोष्ठिका तो हम पढ़ा चुके हैं, उसके बाद देखिए आप एकक कोष्ठिका में अवयवी कणों की संख्या। एकक कोष्ठिका, अब देखिए एक बिंदु रूपी संरचना जो आपका है बिंदु रूपी संरचना, अब है इसको जब हम एक दूसरे को लाइन के द्वारा मिला देते हैं, इससे जो संरचना प्राप्त होता है ये संरचना आपका एकक कोष्ठिका है। और एकक कोष्ठिका में जो अब अवयवी कणों की संख्या, एकक कोष्ठिका सबसे पहले प्रकार पर है। सबसे पहला प्रकार था आद्य घनीय एकक कोष्ठिका, आद्य घनीय एकक कोष्ठिका, और दूसरा था आपका केंद्रित एकक कोष्ठिका। सबसे पहला आद्य घनीय एकक कोष्ठिका, दूसरा केंद्रित एकक कोष्ठिका। अब आद्य घनीय एकक कोष्ठिका वैसा एकक कोष्ठिका जिसके अवयवीकरण प्रत्येक कॉर्नर, एकक कोष्ठिका के प्रत्येक कॉर्नर पर उपस्थित होता है। ये यहाँ हुआ, यहाँ हो गया, ये सारा जो कॉर्नर दिख रहा है प्रत्येक कॉर्नर पर अगर एक एक अवयवी कण उपस्थित होता है एकक कोष्ठिका में, तो वो आपका आद्य घनीय एकक कोष्ठिका होता है। अब देखिए ये जब क्रिस्टल जालक का निर्माण करता है, ये क्रिस्टल जालक जब बनाएगा, अब ये जाल समान आपको संरचना दिख रहा है। अब जो आपका जालक संरचना, यही है आपका क्रिस्टल जालक। और क्रिस्टल जालक के लघुतम या फिर सूक्ष्मतम इकाई को आपको बोला जाता है, ये आप क्या कहते हैं जो उसको एकक कोष्ठिका कहते हैं, जो छोटा सा। और ये देखिए अब ये एक कण जो है ये लगभग आठ कणों से संलग्न होता है। ये एक अवयवी कण ये आठ कणों से संलग्न होता है, तो एक अवयवी कण में आठ कणों की भागीदारी होती है। अब देखिए अब एक अवयवी कण में ये जो कॉर्नर है ये आठ कोनों की भागीदारी है, और प्रत्येक कॉर्नर का, अब एक कॉर्नर की एक कण में भागीदारी बराबर एक अवयवी कण भागीदारी बराबर हो जाएगा आपका एक बट्टा आठ। अब देखिए यहाँ एक कण है, एक कण है, इसके इसके आगे एक होगा, पीछे होगा, अगर मतलब ये टोटल आठ कण से सटा हुआ होगा। जब आठ कण से ये कॉर्नर सटा हुआ होगा तो एक कॉर्नर, अब देखिए यहाँ पर एक जो अवयवी कण में एक कॉर्नर की भागीदारी होता है आपका एक बटा आठ। इस कॉर्नर पर एक बटा आठ, इस कॉर्नर, इस तरह का आठ कॉर्नर है, तो इसमें अगर आठ से गुना कर दें तो ये कितना, एक अवयवी कण आ गया, एक अवयवी कण आया। तो आद्य घनीय एकक कोष्ठिका में अवयवी कणों की संख्या आपका एक होता है। एक कैसे होता है ये देखिए, प्रत्येक कॉर्नर पर जो है अवयवी कण का एक बटा आठवां भाग उपस्थित होता है, प्रत्येक कॉर्नर पर एक बटा आठवां भाग उपस्थित। अब जब, अब इसी तरह ये आठ कॉर्नर है तो एक कॉर्नर, अब एक कॉर्नर पर एक अवयवी कण का भागीदारी हो गया एक बटा आठ, तो आठ कॉर्नर पर कितना हो गया, तो आपका एक अवयवी कण निकल करके आया। आद्य घनीय एकक कोष्ठिका में क्या हुआ, सभी कॉर्नर पर एक एक अवयवी कण उपस्थित हुआ। अब दूसरा है आपका केंद्रित एकक कोष्ठिका। अब अब देखिए सबसे पहले केंद्रित एकक कोष्ठिका तीन प्रकार का। सबसे पहला है अंतः केंद्रित एकक कोष्ठिका। अंतः केंद्रित एकक कोष्ठिका में ये जो कॉर्नर पर तो उपस्थित होगा अवयवी कण, इसके अलावा अगर एक केंद्र पर उपस्थित हो गया, इसके अलावा अगर एक केंद्र पर उपस्थित हुआ तो इस प्रकार के एकक कोष्ठिका को अंतः केंद्रित एकक कोष्ठिका कहा जाता है। ध्यान से सुनिएगा, ये जो आपको प्रत्येक कॉर्नर पर उपस्थित हुआ है अवयवी कण, इसके अलावा अगर केंद्र पर भी एक एक अवयवी कण उपस्थित हो गया तो इस प्रकार के एकक कोष्ठिका को हम अंतः केंद्रित एकक कोष्ठिका कहते हैं। और अंतः केंद्रित एकक कोष्ठिका में अवयवी कणों की संख्या बराबर, अंतः केंद्रित एकक कोष्ठिका में अवयवी कणों की संख्या बराबर, अवयवी कणों की संख्या बराबर, प्रत्येक कॉर्नर पर मिला करके एक अवयवी कण आया और बीच में है तो बीच में है तो ये किसी से सटा हुआ नहीं है, इसमें किसी अन्य कणों की भागीदारी नहीं होगी। और जब भी किसी अन्य कणों की भागीदारी नहीं होगा तो एक पहला था और एक और आकर के जुड़ा तो ये दो अवयवी कण हो गया। तो अंतः केंद्रित एकक कोष्ठिका में टोटल अवयवी कणों की संख्या आपका आया दो। अब इसके बाद है अंतः केंद्रित के बाद है फलक केंद्रित एकक कोष्ठिका। ये अंतः केंद्रित एकक कोष्ठिका तो ये चलिए अंध, अब इसके जो आंतरिक भाग में केंद्रित था उसको तो हटा दिए। अब देखिए फलक, ये फलक मतलब जो ये सतह होता है, प्रत्येक सतह पर भी एक एक अवयवी कण उपस्थित होगा।
अब देखिए इसमें छह सतह, जो ये घन है या घनाभ हो, इसमें छह सतह होता है और प्रत्येक सतह पर एक एक अवयवी कण। अब ये जो है एक, ये जो है इसके पड़ोस में अगर एक और इसको घन जैसा ईंट जैसा संरचना सटा दें तो ये दो से संलग्नित होगा। तो इस कण में भागीदारी एक इस सतह की होगी और दूसरा एक और सतह की होगी, तो एक अवयवी कण में दो सतह की भागीदारी होगा। तो जब ही दो सतह की भागीदारी होगा, इसका एक बट्टा दो होगा, इसका भी एक बट्टा दो, इसका ये टोटल कितना छः हुआ। अब देखिए फलक केंद्रित एकक कोष्ठिका में अवयवी कणों की संख्या बराबर, अवयवी कणों की संख्या बराबर कुल सतहों की संख्या संख्या गुने एक। अब देखिए एक सतह में अवयवी कणों की भागीदारी, भागीदारी। अब देखिए कुल सतह की संख्या छह है और एक भागीदारी एक बट्टा दो, ये कट गया तो टोटल आ गया आपके पास तीन। ये तो तीन हुआ सिर्फ सतह पर और प्रत्येक कॉर्नर को मिला करके एक है, तो तीन और एक हो जाएगा आपका चार। टोटल अवयवी कण हो गया चार। तो ये आपका फलक केंद्रित एकक कोष्ठिका में टोटल अवयवी कणों की संख्या आपका आ गया चार। इसके अलावा जो आपका है, इसके बाद एक है बचा हुआ अंतः केंद्रित एकक कोष्ठिका में अवयवी कणों की संख्या। अंतः केंद्रित, अंतः केंद्रित क्या है, जो आप देखिए अब वैसा एकक कोष्ठिका अब जिसका अवयवी कण कोनों के अलावा किसी अब दो विपरीत फलक पर भी उपस्थित हो, ये कोना पर तो उपस्थित हुआ अवयवी कण, कोना पर जब भी उपस्थित हुआ इसमें अवयवी कण कितना आ गया जी, अवयवी कण आया आपका एक अवयवी कण आ जाता है। अब दो विपरीत फलक पर, एक अगर इस फलक पर है तो इस फलक पर डायरेक्ट इसका विपरीत फलक होना चाहिए, या फिर ये दोनों को अगर हटा दें तो यहाँ होना चाहिए या फिर ऊपर होना चाहिए। अगर इस दोनों को भी नहीं या फिर यहाँ या फिर इसके विपरीत, दो विपरीत फलक पर। तो एक फलक की जो भागीदारी होती है अवयवी कणों में एक बट्टा दो होती है, तो दो फलक की कितना भागीदारी हो जाएगा, एक बट्टा दो गुना दो, तो ये हो गया टोटल एक अवयवी कण ये आया और एक आया कोना वाला, तो दोनों एक एक जोड़ दिया गया तो दो अवयवी कण हो गए। ये आ गया आपका दो अवयवी कण आया, एक अवयवी कण हो गया आपका कहाँ जी, एक, एक हुआ टोटल कोना वाला और एक हो गया आपका, एक हुआ आपका जो ये आपका जो है जो विपरीत फलक पर उपस्थित था वो हुआ और एक हुआ कोना पर। अब सबसे पहला देखिए आज पढ़े क्या क्या, एकक कोष्ठिका में अवयवी कणों की संख्या। अब जैसे एकक कोष्ठिका पढ़ लिए कि मतलब जो क्रिस्टल जालक की लघुत्तम संरचना है, छोटा से छोटा संरचना है, उसे हम एकक कोष्ठिका कहते हैं। अब एकक कोष्ठिका दो प्रकार का, एक था आद्य घनीय एकक कोष्ठिका, दूसरा था केंद्रित एकक कोष्ठिका। आद्य घनीय एकक कोष्ठिका कहते किसे थे? तो आद्य घनीय एकक कोष्ठिका जो अब वैसा एकक कोष्ठिका जिसका जो अवयवी कण है प्रत्येक कोना पर उपस्थित, जब प्रत्येक कोना पर हुआ तो आद्य घनीय एकक कोष्ठिका, और एक कोना का एक अवयवी कण में भागीदारी होता है एक बट्टा आठ, तो इसमें आठ कोना हुआ तो अवयवी कण में आठों कोना की भागीदारी बराबर टोटल निकल के आया आपका एक अवयवी कण। दूसरा था केंद्रित एकक कोष्ठिका। केंद्रित एकक कोष्ठिका तीन प्रकार का होता है। सबसे पहला अंतः केंद्रित एकक कोष्ठिका। अब जब कॉर्नर के अलावा, कोनों के अलावा अगर बीच में, मध्य में, मतलब इसको अंतः भाग में एक अवयवी कण उपस्थित है तो कोना पर टोटल आपका कितना, एक अवयवी कण कोना को मिलाकर के हुआ, और अंतः में, अंतः में भी एक हुआ तो दोनों को जोड़ करके दो अवयवी कण हुआ आपका अंतः केंद्रित एकक कोष्ठिका में। उसके बाद दूसरा जो है, पहला तो हुआ अंतः केंद्रित, दूसरा फलक केंद्रित। फलक के केंद्र पर अगर उपस्थित हुआ, कोना के अलावा, कोना पर तो उपस्थित होगा, जब भी एकक कोष्ठिका होगा तो प्रत्येक अवयवी कण कोना पर उपस्थित होगा। इसके अलावा, इसके अलावा अगर, इसके अलावा अगर जो है आपका फलक, प्रत्येक फलक के केंद्र पर भी एक एक अवयवी कण उपस्थित हुआ तो इस प्रकार के एकक कोष्ठिका को केंद्रित एकक कोष्ठिका कहा जाता है। अब केंद्रित एकक कोष्ठिका, अब देखिए एक सतह की एक अवयवी कण में भागीदारी बराबर एक बट्टा दो, इसीलिए छह सतह था। अब सतह मतलब ये जो फलक है ये छह फलक था, तो छह फलक की अवयवी कण में भागीदारी बराबर ये आया अवयवी कण टोटल निकल के आया तीन और एक कॉर्नर पर हुआ टोटल। ये देखिए फलक केंद्रित एकक कोष्ठिका में चार अवयवी कण हुआ और एक और अंतिम था अंतः केंद्रित, सॉरी अंत केंद्रित एकक कोष्ठिका, और अंत केंद्रित एकक कोष्ठिका में अवयवी कणों की संख्या टोटल आया कितना निकल करके टोटल दो आया। वो कैसे दो आया, तो ये विपरीत फलक पर हुआ, तो ये, ये जब दो फलक हुआ तो दो फलक हुआ, दो फलक पर एक अवयवी कण और एक कोनों पर हुआ अवयवी कण, तो सारा मिला करके आपका हो गया, ये टोटल मिला करके आपके अवयवी कण हुआ कितना, दो अवयवी कण। सबसे पहला क्या था जी, अंतः केंद्रित एकक कोष्ठिका। अंतः केंद्रित एकक कोष्ठिका में आया आपका दो अवयवी कण। दूसरा था फलक केंद्रित एकक कोष्ठिका, फलक केंद्रित एकक कोष्ठिका में आपका आया चार अवयवी कण, और अंतिम था अंत केंद्रित एकक कोष्ठिका, अंत केंद्रित एकक कोष्ठिका में दो अवयवी कण।